फिल्मी संगीत कभी हीलिंग नहीं देता मनुरंजन देता है भारत का अमरित कलश हम एक ऐसा शो लेकर आए हैं जिसमें न केवल मनुरंजन है ओरिजिनल संगीत है सत्ता में बैठने के लिए एक देव दूत आ गया है कोई एक परमात्मा का भेजा हुआ समवाहक आ गया है प् हमारा संगीत आता है यह कोई फिल्मी संगीत हीलिंग में नहीं आता काम यह समझ लो आप है मेरे दर्शकों है मेरे शुरुताओं हम तो आप ही से हुगे हैं फिल्मी संगीत कभी हीलिंग नहीं देता मनुरंजन देता है और हम मनुरंजन के लिए बने ही नहीं है सब क्यों क क्योंकि थोड़ी सी आपत्ती आती है, तो मनुरंजन नहीं याद आता आपको, आपको परमात्मा याद आते हैं, परमात्मा का सुमिरन याद आता है, और मनन याद आता है, थोड़ी सी विपत्ती आते ही, और ऐसा कोई घर नहीं जहां विपत्ती ना हो, तो क्यों ना हम पहल मनोरंजन है, ओरिजिनल संगीत है, ट्रेडिशनल संगीत है, पारंपर एक संगीत है, पारंपर एक संगीत के साथ साथ, रंग, रूप, वेश, भूशा, वो सब अपने अपने राजियों की ला रहे हैं, 28 राज्य, आठ के इंदशासित प्रदेशों से 170 नग हम ढूंड के ला आप लें, ईसे ऐसे डाइमंड मिलें, कि कुछ ने तो मुंबई first time देखा, कुछ ने train first time देखी, कुछ ने studio first time देखा, ये बात सुनशनकर ही, देखे अभी बता भी रहा हूं तो रोम रोम पुलकित हो रहा है, आप समझ रहें भारत कितना हमारा सम्रिद था, और भारत की क रैटने के लिए एक देव दूत आ गया है कोई एक परमात्मा का भेजा हुआ सम्वाहक आ गया है जो बड़ी निश्ठा से मेरे भारत को अपना परिवार और घर समझ कर एक एक फ्रंट पर एक एक लक्ष पर ऐसे मेहनत करके समार रहा है कि हरे बहुत बिगड़ गई थी सवि यह हो गया था मानसिक्ता बिगड़ गई थी अंग्रेज बनने को देख रहे थे और अंग्रेज अपने को एकसेप्ट नहीं कर रहे थे तो यह बीच की जो कड़ी थी एक लॉट यह आ गया था और एक ऐसा जिससे डाउन ट्रोडन कहते हैं जिसको फ्रंट में आने ही नहीं सबसे पहले प्रधान मंत्री हमें ऐसे दे दिये जो एक तपस्वी स्वरूप है एक साधू स्वरूप है बस सेवा कर रहा है और सेवा जैसे आश्रम की मंदिरों की होती है ऐसे मेरे भारत की सेवा हो रही है हर फ्रंट पे हम एमपावर हो रहे हैं कंगले नहीं हो रहे हैं ये शब्द है, जिनको हम स्वावलंबी बनाना कहते हैं, अब नारी शक्ति को आगे लाया जा रहा है, युआओं को आगे लाया जा रहा है, गरीबी उनमूलन हो रहा है, दीरे दीरे देखे एकदम से सब कुछ नहीं होगा, पहले फ्री में बांटा जाएगा राशन, दीरे साल का रोग है, माली जे मैं तो हजार साल का रोग कहता हूँ, हजार साल का रोग क्या, दस साल में दूर हो जाएगा क्या, दीरे दीरे, दीरे दीरे रे मना, दीरे सब कुछ होए, माली सींचे सो घड़ा, रितु आये फल होए, अभी रितु आ रही है, परमात्मा का दूत परमात्मा के दूद की मंडली आ गई अभी भी बहुत आयोग्य लोग हैं हमारे सत्ताओं में भी लेकिन दीरे दीरे छट रही है काई हट रही है और दीमक हट रही है पहले तो यहीं से शुरुआत हो गई उसके बाद जब आप हर शेत्र में नेक नियत और निष्ठा और समर करा रहे हैं कोई अरुनाचल से आके गा रहा है कोई हिमाचल से आके गा रहा है कोई नोर्थीस्ट के मनिपूर से आके गा रहा है और वहां की कल्चर बता रहा है देखे कोई भी हमारे हैं सिर्फ गाही नहीं रहा सिर्फ गाने के लिए तो बहुत सारे आपके पास साधन है आप बटन दबाईए फूहड से फूहड आपको मनुरेंजन उपलब्ध हो जाएगा फ्री में बत्तमीजियां फ्री में उपलब्ध हैं परन्तु तमीज के लिए मंदिर जाना पड़ता है और मंदिर आपके दूर नहीं है आपके घट में है आप हिर्दय में अगर शुद्धता रखेंगे पवित्रता रखेंगे तो मंदिर है ये मेरा दाता यहीं मेरा परमात्मा यहीं हर इंसान को पता होता है वो क्या घटिया काम कर रहा है और क्या घटिया बोल रहा है लेकिन व आवेश में आके क्रोध में आके बढ़े का किसी का अनादर कर रहा है तुझे पता नहीं तू किसका अनादर कर रहा है क्यों कि उसमें भी मैं ही बैठा हूं दैत्य और दानव युगों-युगों से रहे हैं परंतु संगहार वध जो हुआ है वो दानवों का हुआ है कभी कि सोड का ये एक शो है जो छे महीने तक चलेगा डीडी नेशनल पर 24 फरवरी से शायम 7 बजे से 8 बजे तक के प्राइम टाइम में ये आएगा नाम देखे ऐसा है जैसे फिल्मी लोग कर रहे हैं गोरे गाउं फिल्म सिटी में शूट चल रहा है देखे हमें भोतिक रूप में ही रहना होगा परंतु बांट ना भी आध्यात्म को ही पड़ेगा क्योंकि हर घर में बीमारी घुस चुकी है पहले भारत बीमार नहीं होता था पहले भारत जूट नहीं बोलता था ये सब जूट कपट ये हमें बार के लोग जब आकरांता आए हमारी सब्यता का विनाश किया हमारी शिक्षा का विनाश किया हमारे साहित्य का विनाश किया हमारे जीवन शैली को बिगार दिया और हमें भ्रमित करके जब जहां जिस देश को जिस देश का मूल मंत्र होता था वसुधाइव कुटुम्वकम कर्म ही धर्म है जिस देश का ये मूल मंत्र होता था सब मिल जुलकर रहते थे उस देश में कैसे बांट के चले गए कैसे दिमाग लग गए कि तु छोटा है तुझे से नफरत कर रहे है तु बड़ा है तुझे अकड़ में रहना चाहिए और इस तरह से मानसिक्ता विकृत करके भारत को विकृत कर दिया अब समय है चेत तेरे नर्चेत तेरा चिड़िया चुक गई खेत जो जगता है वही जगाता है आज ये जो अबला उनमत कैलाश खेर हमको कुछ और नहीं चाहिए ना हमें स्टार डिगरी चाहिए ना हमको रॉक स्टार चाहिए ना हमें सेलिब्रिटी हम इस भारत के इस संतती के इस सब्यता के सेवक हैं श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत